आमतौर पर ना ज़्यादा देर बैठे रहने से, ज़्यादा टाइम एक साथ डेस्क जॉब करने से, एक करवट में सोने से लेके गलत पोस्चर और मांसपेशियों में सूजन के कारण ही हमारे कमर में दर्द की प्रॉब्लम हमें होती है, राइट? जी हाँ। लेकिन कई बार कमर की नस दबने के कारण भी ना कमर में दर्द होने लगता है। जी हाँ, अक्सर कमर की नस दबने की समस्या अक्सर इस कारण भी होती है कि दोस्तों, जब हमारे कमर की मांसपेशियों में ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है और उस ब्लड सर्कुलेशन ना होने की वजह से हमारी मांसपेशियों में जकड़न आ जाती है, जिससे कि हमारी नसें ब्लॉक हो जाती हैं। नस दबने को हल्के में लेना सबसे बड़ी लापरवाही होती है, क्योंकि दोस्तों अगर समय रहने इसका इलाज ना किया जाए ना तो ये ख़तरनाक रूप भी ले सकता है। तो चलिए आपको बताते हैं पिंच्ड नर्व या फिर जो कमर में नस दब जाती हैं उसके लक्षण क्या होते हैं। इसमें आपको गंभीर कमर में दर्द और अकड़न होती है। कमर और शरीर के किसी भी हिस्से में पिन चुभने जैसा महसूस होता है। आपके पैरों की त्वचा सुन्न पड़ जाती है, टांगों में कमज़ोरी और ऐंठन महसूस होती है। खांसने या बैठने जैसी गतिविधियों में ना आपको कमर में दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये थे लक्षण। अब देखते हैं इसे छुटकारा पाने के होम रेमेडीज़। ये वीडियो स्पॉन्सर्ड किया है HY Headphones ने। तो यहाँ latest headphones, gaming headphones, gaming earbuds को बाय करने के लिए विजिट करें हमारे अमेज़ॉन स्टोर पे। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो इसमें सबसे पहले आप चूने का इस्तेमाल करें। दबी हुई नस को खोलने के लिए पान वाला चूना लें। इस चूने को पानी, दही, लस्सी या फिर जूस में से किसी भी एक के साथ आप ले सकते हैं। आपको एक दिन में चुटकी भर चूना लेना है। इस बात का ध्यान रखें कि सुबह सुबह खाली पेट इस नुस्खे को आजमाएं, जो आपकी दबी हुई नस को खोलने का बहुत अच्छा काम करेगा। नेक्स्ट, आप गर्म सिकाई करें। कमर की नस दबने पर गर्म सिकाई करने से आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलता है। इसके लिए आप हॉट बॉटल या बैग का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बार में 10 से 15 मिनट के लिए प्रभावित हिस्से पर गर्म सिकाई करें। इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होगा और मांसपेशियों को आराम मिलेगा, जिससे दबी हुई नस खुल जाएगी। और नेक्स्ट, आप गर्म तेल से मालिश भी कर सकते हैं। दोस्तों, कमर की नस दबने पर गर्म तेल से मालिश करना बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है। इसके लिए आपको कोई भी तेल जैसे सरसों का तेल लेकर इसे हल्का सा गर्म कर लेना है। गर्म तेल से मालिश करने पर मांसपेशियों को आराम मिलेगा। वहाँ पर दर्द, सूजन, अकड़न के साथ ही दबी हुई नस खुलने में आराम मिलेगा। नेक्स्ट, आप सिंगार का पौधा लें। जी हाँ, दबी हुई नस को खोलने के लिए ये पौधा बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। आपको बस सिंगार का पौधा लेना है और जो इसके पत्ते, जिसे पारिजात भी कहा जाता है, इन पत्तों को पानी में उबालकर कुछ दिनों तक सेवन करने से दबी हुई नस को खोलने में बहुत मदद मिलती है। आप दिन में चार या पाँच पत्ते ही पानी में उबाल कर लीजिएगा, इससे आपके कमर की नस खुल जाएगी।